मुझा नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंखना हुमियोपेथिक क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथ ही हम लोग बात करेंगे, मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशह में, शब्द के विशह में और वह है अलर्जी तमाम मरीज आते हैं, डॉक्टर साब अलर्जी हो गए यह अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन allergy word उसमें होता है तो आज हम लोग discuss करेंगे allergies के विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टे कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं allergy होती क्या है allergy साथियों आपका जो body होता है उसका एक defensive system होता immune system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body hyper sensitive हो जाता है तो जब आपका external कोई infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं cost करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hyper sensitive response रखता है उस hyper sensitive response में जो इस्थितियत पन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आपसे milk products का intake करा तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आकेगा milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है allergen के विरूद में इसी से उत्पन condition को allergy कहते हैं इसमें साथियों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है बाडी में कभी या सालों में होता है एक partial होता है उस इस्तिती में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response develop हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy develop होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा develop होने के बीच है जो process होता है उसको sanitization कहते है यहाँ एक पहुर time-taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह के allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो nasal allergy है तो छीकों का symptom हाग है अगर आपके allergy के रिया है तो इसकीन में आपके बल जा गए अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी वो scales आ गया भारी चकत्ता बन गया इस तरह का different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनाफाइलेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहां condition आपके chronic condition develop हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप भी होश हो जाते हैं आपका BP भी लोग हो जाता है आपको pain बहुत पर जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को वश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों इसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का इम्यून सिस्टम होता है वो उसको बाहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में रेकरकनाईज करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibody release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यह जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता ज़्यादा पहचानते हैं उतना ज़्यादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यह आप पहचान लेते हैं के रूप में विभिन विभिन जिस तरने का अलर्जन उस तरने का मेनिफेस्टेशन उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी सातियों इसी लिए डाइगनोसिस के लिए डॉक्टर आईजीए का टेस्ट कराता है, कभी आपको अलर्जीज रही होंगी तो डॉक्टर ने आईजीए टेस्ट चरूर कराया होगा, या इमिनोहिमोग्लोबीन होते हैं, जो कि ब्लड में रिलीज होते हैं, और यही प्र लेते हैं आज कल बच्चे बच्छे इनको कम करते हैं। चॉकलेट को जयादा प्रिफर करते हैं और हमने देखाया कि बहुत से संस्थानों में दिन में भूग लगती है तो लोग एक चॉकलेट खा लेते हैं। आप वह लोक हलिकि अच्छी चीज नहीं है लेकिन एक बात रखने की बात है तो बहुत लोग जिनको चॉकलेट पसंद है और वह चॉकलेट नहीं खा पा रहें छॉकलेट खाने से उनको उनको allergy होती ही, तो वो क्या करें ? या उन्हें feather से allergy होती है, तो क्या करें ? पंक जो होते हैं अब सलफर 1 एम की 3 खुराइब 25 हिसले ले लोएं आप देखेंगे कि आप आपकी जो चाकलेट के खाने वाली allergy भाए खतम हो गई और आप ठीक हो गई ये दवाईती आपके allergy के विशह में अगर आपके मन में कोई query हो तो आप notification पैनल में अपनी query को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाटसाइप नंबर 94-786-3803 पर अपनी query को वाटसाइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको सिंतोस जनक जवाब दे पाए उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको allergies में फायदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को like करिएगा अपने चैनल को अन्हे लोगों को subscribe करने के लिए प्रेद करिएगा और bell notification बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योही प्राप्त करते रहिएगा आपका साथियों इत्ती देर हमाएं साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ हुआ है के लिए हैं झाल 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 झाल